हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, आज हम कोई रेसिपी नहीं लेकर के आए हैं, बस अपने किचन का थोड़ा सा सामान लेकर के आए हैं, जो कि लगभग हर घर में होता है, सबके किचन में होता है वो सामान। और वो सामान आज के जो सिचुएशन है कोविड की, तो उसके लिए बहुत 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 ज़रूरी है कि हमारा डाइजेशन सिस्टम ठीक रहे और अच्छे से रहे। तो उसके लिए हम लाए हैं ये देखिए कुछ सामान, या कह सकते हैं आप कुछ चूरन हम बनाएंगे। तो ये देखिए तीन स्पून हम लेंगे Methi दाना, जिसको हम तीन स्पून लेंगे। और उसके बाद में, क्योंकि गाइस आप सबको पता है कि Methi दाना कितना अच्छा होता है हमारी सेहत के लिए, डायबिटीज़ वगैरह के लिए, सबके लिए। तो ये देखिए गाइस हमने ले रखा है दो स्पून ज़ीरा, जो कि इम्यूनिटी बूस्टर जीरा भी होता है। तो अब हम लेंगे अजवाइन, जो कि हम लेंगे डेढ़ चम्मच, खाने वाली नॉर्मल चम्मच है, तो ये डेढ़ चम्मच हमने ले ली है। और अब हम लेंगे काला नमक। ये काला नमक आप टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने लिया हाफ स्पून। और ये हमारे डाइजेशन सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये देखिए Methi Methi दाना हमने अपनी कढ़ाई में डाल लिया है और इसे करेंगे ड्राई रोस्ट। ड्राई रोस्ट का मतलब ये कि इसमें कोई घी तेल कुछ भी नहीं डालेंगे, बस सूखा इसको हम अच्छे से भून लेंगे। क्योंकि भूनने से ये होगा ना, जिसमें मॉइस्चर होगा वो सारा उड़ जाएगा और हमारे ये जो Methi दाने हैं वो क्रिस्पी हो जाएंगे, जिनको अभी आगे करें ग्राइंड करेंगे तो ये आसानी से हमारे ग्राइंडर में पिस जाएंगे। तो गाइस ये देखिए इसमें कलर भी हल्का हल्का चेंज होने लगा है और ये भुन चुका है। जब भुन जाएगा ना तो कलर भी चेंज होगा और चुट चुट की आवाज़ भी आएगी इसमें। तो ये देखिए हमारा भुन चुका है, तो इसको अलग प्लेट में हम निकाल कर रख लेंगे। मैं Methi दाना हमने इसलिए पहले भुना है क्योंकि Methi दाना थोड़ा सा देर से भुनता है, सख्त होता है इसलिए देर से भुनता है। अब हमने इसमें अपना डाल लिया जीरा, तो इस जीरे को भी हम अच्छे से ड्राई रोस्ट करेंगे। गाइस ये देख सकते हैं हमारा ड्राई रोस्ट हो गया जीरा, तो उसी में हम डाल देंगे अजवाइन, क्योंकि अजवाइन हमारी बहुत जल्दी भुनती है, इस वजह से अब हम इसमें डाल डाल रहे हैं अजवाइन और इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। जीरा, अजवाइन और Methi दाना ये सब पेट के लिए हमारे बहुत अच्छे होते हैं और ये सभी के किचन में रहते ही रहते हैं, क्योंकि खाना बनने में इनकी बहुत ज़्यादा भूमिका होती है। हर जगह पर ये डाले जाते हैं, जैसे अजवाइन है, जीरा है, Methi है, ये सब चीज़ें होती हैं, डालनी पड़ती हैं, डालते हैं सब खाने में। तो ये हमारे किचन में होता है। तो इसको भी देखिए हमने अलग निकाल लिया है।
जो हमने लिया हुआ है काला नमक, ये भी हम इसमें ऐड करेंगे, जिससे कि इसमें मॉइस्चर होगा वो भी उड़ जाएगा। ये देखिएगा इस हमारे छूने पे, टच करने पे ठंडा लग रहा है सारा कुछ, तो इसको ग्राइंडर में डालकर बारीक पीस लेंगे। तो ये देखिए इसको बारीक पीस लेंगे मिक्सी चलाते हुए। ये देखिए पीस चुका है बारीक। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे अपना काला नमक जो हमने कढ़ाई में रख रखा था, वो भी इसमें डालकर एक बार मिक्सी चला देंगे, जिससे कि सारा कुछ एक में मिल जाए। ये हमारे इम्यूनिटी बूस्टर बहुत अच्छा होता है। ये देखिएगा पिस चुका है सारा कुछ। तो ये देखिए निकाल रहे हैं हम। इसमें हमने एक इंग्रेडिएंट और नहीं ऐड किया है, जो कि हम अब ऐड करेंगे। तो ये देख सकते हैं हमने ले ली है हाफ टेब हाफ टेबल स्पून से भी थोड़ा सा कम है, यानी एक चौथाई स्पून कह सकते हैं हींग, जिसको हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। ये हमारी पिसी बारीक हींग है, जिसको हम इसमें मिक्स कर देंगे तो मिक्स हो जाएगी। अगर आपकी हींग रोड़ी वाली आती है खड़ी, वो हो, या आप जिस समय पर नमक डाल रहे हो उस समय पर भी ऐड कर सकते हैं गाइस। और अब हमारी ये रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आए तो please like, subscribe and share करिएगा और अपने कमेंट्स हमारे साथ शेयर करिएगा। ये देखिएगा गाइस, इतना सा ले करके आप गुनगुने पानी से फाँक लीजिए, आपका पेट सुबह तक एकदम लाइट हो जाए।